कॉंगरस कने तार रनदीब सुर्जे वाला का एक बड़ा बैान सामने आया दरसल आमाद्मी पार्थी से गड़बंधन को लेकर ये बैान सामने आया है कनजाब और अबात्याणा में आमाद्मी पार्थी से कोई गड़बंधन नहीं होगा दिल्ली को लेकर उन्होंने ये बयान नहीं दिया लेकिन पंजाब हर्याणा को लेकर उन्होंने इस पश्ट काया कि पंजाब और हर्याणा में आमाद्विपार्टी से कोई गडबंधन नहीं करेगी रंदेप सुर्जवाला का ये एहम बयान सामने आया रंदेप सुर्जवाला ने साफ किया है कि हर्याणा और पंजाब में आमाद्विपार्टी से कोई गडबंधन नहीं करेगी दस की दस हर्याणा की सीटों पर कॉंग्रस जल्दी अपने सभी उम्मिद्वारों के नाम का एलान भी करेगी बड़ा बयान रंदेप सुर्जवाला का आमाद्विपार्टी से गडबंधन को लेकर रंदेप सुर्जवाला ने साफ किया के हर्याणा और पंजाब में आमाद्विपार्टी से कॉंग्रेस कोई गडबंधन नहीं करेगी माई सहीएगे विनूद लामा मारे साथ वोल लाइन पे जुड़ रहे हैं विनोद बड़ा बयान इस पश्ट हो गया कॉंग्रेस कम से कम पंजाब और हर्याणा में तो गड़ बंदन नहीं कर रही है आमाद्वी पार्टी से अनिशे तोर पर बड़ा बयान मान जाएगा और जीब सुरुजेवाला की तरफ से आया है तो कि इस से पहले ताके हम और आम चर्चा कर रहे थे बुपेंदर हुद्दा से लेकर अशोगतावर जो तमाम हर्याणा लेगल के नेता है वो इस विशे पर बहुत ज़्यादा बोल नहीं पा रहे थे और कह रहे थे कि राश्निस तरफ पर वहसला होता है तो उसका असर हर्याणा पर भी होगा लेकिन पहली बार रंदीप सुर्जेवाला में कहा है पकाइदा प्रेस कॉंफरेंस में एएएएट कॉर्टर मतलब कॉंगरिस मुक्षाले में कहा है तो इस बात के माइने यही होते हैं और पड़ी पॉलसीज को लेकर रंदीप सुर्जेवाला यह साफ कर रहे हैं कि हर्याणा और पंजाब में आम आदमी पार्टी के साथ गटबंदन को लेकर कोई बात चित नहीं चल रही है तो इसको लगभग अभी की कंडिशन में तो फाइनल ही माना जाएगा ग्रोद और अपने उम्मीदवारों के नाम के ऐलान को लेकर एक बार अर्दीप सुर्जेवाला ने काएगी जल्दी उम्मीदवारों के नाम का ऐलान हो जाएगा लेकिन आपके सूत्र क्या कुछ कह रहा है कितना वक्त कॉंग्रेस ओल लगा सकती है उम्मीदवारों के चे जो पूरा कुनुवा जुड़ता है उसको जोड़ना ही अपने आप में बहुत बड़ी चीज हो जाती है क्योंकि केसी वेनुगोपाल गुलाम नभी आजाद और इसके इलावा अशोग तवर और किरन चौधरी ये चार स्क्रीनिंग कमिटी जो हर्याना की है उसके सदस्य है गुलाम नभी आजाद साहब दिल्ली से बाहर थे जम्मू और कश्मीर अपने रीजन में थे साथ तारिक को उनको आना था ऐसी चर्चायन थी कि आज संडे को स्क्रीनिंग कमिटी की बैटक होने वाली है लेकिन मेरे सुत्र जो मुझे फुक्ता तोर पर ये बता पा रहे है जाकर वो ये कह रहे हैं कि नौ तारिक से पहले बैटक संबब नहीं है और जैसा हमां कहे भी रहा था आपना का गौर किया हो तो पांच-छे सीटों पर लगबग उमिदवार पैफ हो चुके हैं तो कोई बहुत बड़ा विश्य नहीं है और इन सीटों पर पचार भी शुर प्रवक्ता तरुन भंडाई साथ फोल लैन पे जुड़ गए हैं तरुन साब वरंदीप सुर्जवाला का वैयान गडबंधन हरियाना और पंजाब में आमादी पार्टी साब लोग नहीं कर रहा हैं लेकिन अकेले अगर आप मैदान में आ रहे हैं तो उमिदवार कब ऐला रही हैं हमारा चुनाव क्योंकि लास पेस में हैं तो मुझे उमीद है कि एक दो दिन में यह सुची आपके साब में आ जाए तरुन साब कुछ जानकारी है कि खबर यह है कि भुपेंसिंग हुड़ा भी चुनावी मैदान में आ रहा हैं लोग सबाद चुनाव लड़ेंग और दस्तो हमारे ऐसे नेता है जो लगातार इस भारते जंता पार्टी की नितियों के खिलाफ लगातार लड़ते आए हैं और दूसरी तरफ भारते जंता पार्टी ने जो अपने उमीदवार दिये हैं आप देखिए कितनी बड़ी-बड़ी बाते करी थी कोई मेंका सिती है और कॉंग्रेस की क्या सिती है तो उन साब एक सवाल और करता चलो आप से आखरी सवाल मेरा कि अर्विन शर्मा साब आप लोगों से छूट कर बीजेपी में गये थे उमीद उने ये थी कि करनाल से टिकेट मिलेगा लेकिन वहां पर भी हाथ खाली है उनके हैज़ा की जनता पार्टी हम शुरू से कहते है रहे कि सबसे जोटी पार्टी है इन्होंने नेताओं से दगा करने का काम तो इनका पुराना है प्रंपिये जनता से भी और राम के नाम पे भी ये दगा करने वाली पार्टी है इन्होंने किसी भी आदमी के साथ सच नहीं बोला और जि कॉंग्रेस अब कुछ ही दिनों की बात कह रही है कि कुछ दिनों में लिस्ट जारी हो जाएगी दस की दस सिठो पर कॉंग्रेस अकेले ही हरियाणा में चुनाव लड़गी कोई गड़ बंदन नहीं होगा रंदित सुर्जेवाला के बायान ने ये साफ कर दिया है स्क्रिन कमिटी की एक ही बैठक होई है इस तरह से हमाई समभादादा विनोध बता रहे थे कि कुछ दिन में एक से दो दिनों के बाद ये एक और बैठक हो सकती है और उसके बाद पहले लिस्ट आने की संभावना बंती दिखाए दे रहे फिराला हर्याना कॉंग्रेसा भी किसी जल्दबाजी में नहीं है